नाइनटीन फोर्टी सेवन से लेकर के आज तक इंडियन इकोनॉमी ने एक लंबा सफर तय किया हुआ है। मतलब ये कि दो पॉइंट सात लाख करोड़ सब जीडीपी से लेकर के आज एक सौ पचास लाख करोड़ का जीडीपी हमने अचीव किया हुआ है। इस लंबे सफर में हमारा कई माइलस्टोन आया है, कई सारे उतार एंड चढ़ाव आया है। मैं हूं professor Hare Ram Sinha from University of Delhi. आज के इस लेक्चर में हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि इंडियन इकोनॉमी का सफर कैसा रहा, कितने पड़ाव आए, कितने माइलस्टोन को हमने अचीव किया और आगे हमारा क्या रास्ता है। और लास्ट में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि इस टॉपिक से आपके एग्जाम में किस किस तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो बच्चों चलिए चलते हैं स्क्रीन पे, लेकिन उसके पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। एक और इंफॉर्मेशन आपके लिए, N T A U G C NET J R F Economics जून दो हज़ार चौबीस के लिए मेरा नया बैच गोल टू, इस कोर्स को हमने इस तरीके से डिजाइन किया है कि आप चाहें तो एक पहली बार में ही आपका जेआरएफ क्वालिफाई हो सकता है, क्योंकि इसमें हमने आपको वीडियो लेक्चर दिया है, pdf notes दिया है, प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन दिया है और मॉक टेस्ट दिया है। और सबसे बढ़िया बात यह है कि मैं आपके साथ हमेशा रहता हूं। जब भी कोई डाउट हो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर मुझे फोन कर सकते हैं बच्चों। तो बच्चों है ना कमाल की बात, फिर देर किस बात की। यदि आपने भी सपना देखा है कि आपको N T A U G C NET J R F Economics जून दो हज़ार चौबीस को क्वालिफाई करके यूनिवर्सिटीज एंड कॉलेजेस में प्रोफेसर बनना है, तो फिर आज ही आप Eco Pathshala का ऐप डाउनलोड करें और ज्वाइन कीजिए गोल टू। यदि किसी तरह का कोई दिक्कत आ रहा है तो आप मुझे इस नंबर पे nine nine one zero five six nine double two seven पे मुझे कॉल कर सकते हैं बच्चों। चलिए चलते हैं अब स्क्रीन पे बच्चों। बच्चों जिस तरीके से मैंने आप लोगों को इंट्रोडक्शन में समझाया था कि इंडियन इकोनॉमी का जो सफर रहा है नाइनटीन फोर्टी सेवन से लेकर के nine two thousand twenty four तक का बड़ा उतार चढ़ाव वाला रहा है बच्चों। कई बार हमारी जीडीपी काफी तेजी से बढ़ी है और कई बार हम निगेटिव भी गए हैं बच्चों। और इसी जर्नी में हमने काफी कुछ अचीव किया है बच्चों। जिस तरीके से आप लोग यहाँ देख सकते हैं बच्चों कि हमने काफी कुछ अचीव करा है।
हमारा नाइनटीन फोर्टी सेवन या आप कह सकते हैं नाइनटीन फिफ्टी वन में जो हमारा जीडीपी था वो कितना था बच्चों, देख सकते हैं आप लोग, टू पॉइंट सेवन लाख करोड़। ठीक है, टू पॉइंट सेवन लाख करोड़। और आज हम कहां तक पहुंचे हैं बच्चों, रुपीज वन फिफ्टी लाख करोड़। देख सकते हैं अराउंड सत्तर गुना हमारा जीडीपी बढ़ा है। कभी हमें थर्ड वर्ल्ड की इकोनॉमी कही जाती थी, थर्ड वर्ल्ड की, और आज हम वर्ल्ड के फास्टेस्ट ग्रोइंग और बिगेस्ट इकोनॉमी में शुमार है। इस पूरी जर्नी में हमारे पास तीन चार जो माइलस्टोन या फिर कह सकते हैं क्राइसिस आया है, माइलस्टोन नहीं कहेंगे इसको, क्राइसिस कहेंगे। वो क्राइसिस था नाइनटीन सिक्सटी सिक्स का, देख सकते हैं बच्चों आप, ये पूरा डिस्कस करेंगे हम लोग। नाइनटीन एटी वन की क्राइसिस एंड नाइनटीन नाइंटी वन का क्राइसिस, और इन सारे क्राइसिस से हमारे पॉलिसी मेकर्स के लिए आ, मैं धन्यवाद देना चाहता हूं, उनको कंग्रेचुलेट करता करना चाहता हूं कि काफी अच्छी तरीके से इसको उभरे हैं। और नाइनटीन नाइंटी वन से काफी स्मूथ इकोनॉमी चल रही है। क्यों, उसका रीजन है क्योंकि हमारे नाइनटीन नाइंटी वन के बाद हमारे जो पॉलिसी मेकर्स रहे हैं वो अच्छे रहे हैं और वो काफी सीरियस रहे हैं। आगे देखा जाए बच्चों कि नेक्स्ट पेज पे क्या है, देखिए नेक्स्ट पेज पे आप देख सकते हैं कि प्री लिबरलाइजेशन सोशलिस्ट इकोनॉमी। अब ये क्या है, आप तो अच्छी तरीके से जानते हैं कि इकोनॉमी को ब्रॉडली तीन टाइप्स में डिवाइड किया जाता है, capitalist economy, socialist economy and mixed economy. जब इंडिया को इंडिपेंडेंस मिली थी उस टाइम जब पहले प्राइम मिनिस्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू हुए और वो काफी इन्फ्लुएंस थे यू एस एस आर से, और इसी लेकिन वो किसी भी ब्लॉक में नहीं जाना चाहते थे, ना ही वो सोशलिस्ट ब्लॉक में जाना चाहते थे और ना ही वो कैपिटलिस्ट ब्लॉक में जाना चाहते थे। तो उन्होंने क्या किया कि दोनों इकोनॉमी से, यानी सोशलिस्ट ब्लॉक से एंड कैपिटलिस्ट ब्लॉक से अच्छे अच्छे फीचर्स लेकर के एक मिक्स्ड इकोनॉमी का इंडिया में मिक्स्ड इकोनॉमी बनाया गया। और लेकिन यहां पे एक ध्यान रखने की बात है, मिक्स्ड इकोनॉमी का तो नाम तो दे दिया गया, लेकिन हमारी जो इकोनॉमी थी वो टिल्टेड थी किधर, सोशलिस्ट की तरफ। यानी सोशलिस्ट इकोनॉमी में जहां की एवरीथिंग गवर्नमेंट के कंट्रोल के अंदर होता था बच्चों, हर चीज गवर्नमेंट के कंट्रोल के अंदर होता था, और उसी पैटर्न पे इंडियन इकोनॉमी का डेवलपमेंट शुरू हुआ। यहां पे देख सकते हैं क्या लिखा है हमने, आप देख सकते हैं Explain independent India's first prime minister, आप देख सकते हैं बच्चों, independence India's first prime minister Jawaharlal Nehru expected nation's growth to flourish at an outcome from the strategy that involved rapid development of the heavy industry by both public and private sector. और इसका हमने नाम दिया the industrial policy resolution nineteen forty eight, इसको क्या नाम दिया? Mixed economy. जिस तरीके से मैंने अभी बताया आप लोगों को कि आप उन्होंने मिक्स्ड इकोनॉमी का नाम तो दे दिया, लेकिन it was like more tilted towards the socialist economy. और इंडस्ट्रियल पॉलिसी रिजोल्यूशन नाइनटीन फोर्टी एट में इसको कह भी दिया गया कि हमारी मिक्स्ड इकोनॉमी होने वाली है, जहां पे पब्लिक एंड प्राइवेट सेक्टर दोनों साइमल्टेनियसली एग्जिस्ट करेंगे और दोनों इंडिया के ग्रोथ स्टोरी में पार्टिसिपेट करेंगे। I repeat again फिर से कि जब जवाहरलाल नेहरू प्राइम मिनिस्टर बने पहली बार, जब इंडिया को इंडिपेंडेंस मिली, तो उन्होंने अपनी स्ट्रेटजी, उनके दिमाग में था कि हम हमें किसी भी ब्लॉक में नहीं जाना है, ना ही सोशलिस्ट ब्लॉक में जाना है, ना ही कैपिटलिस्ट ब्लॉक में जाना है। लेकिन उनका आइडियोलॉजी सोशलिस्ट से ज्यादा इन्फ्लुएंस था और इसलिए उन्होंने कहा कि नहीं ठीक है, आ, कुछ अच्छी बातें हमारे सोशलिस्ट में भी है और कुछ अच्छी बातें कैपिटलिस्ट में भी है, तो दोनों का मिक्स करके उन्होंने पहली आ, उन्होंने मिक्स्ड इकोनॉमी इंडिया का नाम दिया। एंड उसको मतलब पेपर में भी आ गया, इंडस्ट्रियल पॉलिसी रिजोल्यूशन नाइनटीन फोर्टी एट में उसको मिक्स्ड इकोनॉमी कह दिया गया। और मिक्स्ड इकोनॉमी क्या होता है? जहां पे private and the public sector दोनों साथ मिलकर के ग्रोथ के लिए, इकोनॉमी के ग्रोथ के लिए काम करते हैं। क्लियर है बच्चों? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पेज पे देखते हैं हमने क्या लिखा है। देखिए सस्पेंस है, देखिए प्लीज। हाँ, अब आ गया the planning commission and the rapid industrialisation. ध्यान से देखिए आप लोग यहाँ पे। और इसके बाद जब इंडिया में मिक्स्ड इकोनॉमी की बात हो गई कि इंडिया डेवलप करेगा with the help of public and private sector, और विद the help नहीं, with the participation of public and private sector both. और उसके बाद यहां पे बात आई कि हमारे पास रिसोर्सेज कितने हैं, तो पहले रिसोर्स को असेस किया गया, उसको रिलोकेट किया गया और फिर उसको इंप्लीमेंट किया गया कि किस तरीके से ग्रोथ प्रोसेस को आगे बढ़ाया जाएगा। ठीक है, और इस प्रोसेस में इंडिया ने यू एस एस आर से फाइव ईयर प्लानिंग अडॉप्ट किया। फाइव ईयर प्लानिंग U S S R का ही वो था, आ, क्या कहते हैं, आ, एक आप कह सकते हैं आइडियोलॉजी, और इंडिया में उसको अडॉप्ट किया गया। फाइव ईयर प्लान में ये कहा गया बच्चों कि हर पांच साल के लिए प्लान बनाया जाए, मतलब हर पांच साल में, हर पांच साल के लिए हमें देखना है कि हमारे पास रिसोर्सेज कितने हैं, उसको कहां कहां यूटिलाइज किया जा सकता है, और इसी को फाइव ईयर प्लानिंग के नाम से जाना जाता है। ध्यान रखना है, यहां पे मैं आपको बता रहा हूं, the five year plans were centralized economic and social growth programs. क्या था बच्चों फाइव ईयर प्लान्स? क्या था? Centralize economic and social growth plan था, और इसको जो कि उस टाइम यू एस एस आर में प्रेवलेंट था, उस टाइम वो चल रहा था। फर्स्ट फाइव ईयर प्लान जो आया बच्चों, उसमें चूंकि आप जानते हैं कि हमें ब्रिटेन से या फिर ब्रिटेन से हमें कुछ मिला नहीं था उस टाइम, खाने खाने तक का भी दिक्कत था बच्चों। तो सबसे पहला हमारा फोकस गया कि एग्रीकल्चर को आगे बढ़ाया जाए, एग्रीकल्चर को प्रमोट किया जाए। ठीक है, यहां देखिए तो क्या किया गया। First five year plan launch in nineteen fifty one focused on agriculture and irrigation to boost the farm output as India was losing foreign reserve on the food grain imports. क्योंकि उस टाइम हमारे पास कुछ था नहीं, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बहुत ही लो था, लेकिन पॉपुलेशन हमारा बढ़ रहा था बहुत तेजी से, और इसके वजह से हमें बहुत सारी चीजें इंपोर्ट करनी पड़ती थी। तो इस पे सबसे पहला काम किया गया था, first first five year plan में क्या गया कि नहीं, सबसे पहले एग्रीकल्चर को प्रमोट किया जाए एंड इरिगेशन को प्रमोट किया जाए। एग्रीकल्चर को प्रमोट नहीं किया जा सकता जब तक कि आप इरिगेट मतलब फसलों को पानी देने की व्यवस्था आप ना करें। तो ये दो काम किए गए जिससे काफी इंप्रूव हुआ। सेकेंड फाइव ईयर प्लान में चूंकि जिस तरीके से हमारा आइडियोलॉजी था, नेहरू जी का आइडियोलॉजी था या उस टाइम के जो भी पॉलिसी मेकर थे उनकी आइडियोलॉजी थी कि सबसे पहले बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप किया जाए, हेवी इंडस्ट्री को डेवलप किया जाए, तभी जाकर के छोटे छोटे इंडस्ट्री डेवलप होंगे। तो second five year plan was launch in nineteen fifty six, laid the foundation, ध्यान दीजिए, laid the foundation for economic modernization To better serve India's long term growth imperative. It advocated rapid industrialization. देखिए बच्चों, rapid industrialization with a focus on heavy industry and the capital good. देखा आपने, मैंने बताया ना अभी आपको कि सेकंड फाइव ईयर प्लान में बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर और हेवी इंडस्ट्री की बात कही गई थी और ये काफी सक्सेस भी हुआ। नेक्स्ट पेज पे देखते हैं क्या है। ये बेसिकली एक जर्नी में बता रहा हूं किस तरीके से इंडिया इंप्रूव किया आपने आपको। आगे देखिए नेक्स्ट पेज पे, नेक्स्ट पेज पे अभी अब आता है नेशनलाइजेशन। मतलब आ, अभी तो सोशलाइजेशन मतलब सोशल सोशलिस्ट इकोनॉमी का हम काफी टिल्टेड हम थे उसके टाइम कि सोशलिस्ट इकोनॉमी की तरफ ही हम हैं। देखिए नाइनटीन फिफ्टी वन से लेकर के, जिस तरीके से मैंने अभी बताया कि फिफ्टी से लेकर के नाइंटी वन तक काफी इंडस्ट्रीज को नेशनलाइज किया गया। नेशनलाइज मतलब काफी प्राइवेट इंडस्ट्रीज थी, प्राइवेट प्राइवेट इंडस्ट्रीज थी, प्राइवेट बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन थे, उनको सबको गवर्नमेंट ने अपने हाथ में अक्वायर कर लिया, नेशनलाइज कर लिया। इसका उसमें आप देख सकते हैं बच्चों कि एयर कॉर्पोरेशन एक्ट, देखिए प्लीज ध्यान से, Air Corporation Act came into existence on अट्ठाईस मई नाइनटीन फिफ्टी थ्री और इसको पार्लियामेंट ने पास भी कर दिया। क्या बच्चों? Air corporation act nineteen fifty three. और इस एक्ट के आड़ में, मतलब इस एक्ट के पास करने के बाद नौ एयरलाइंस को सबसे पहले सरकार ने नेशनलाइज किया। मतलब यानी ये प्राइवेट सेक्टर में थे, अब इसको गवर्नमेंट ने उसको ले लिया। उसमें कौन कौन से एयरलाइंस देखते हैं, एयर इंडिया, पहले एयर इंडिया टाटा के पास होता था बच्चों, बाद में जैसे ही इसको नेशनलाइज किया गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का हो गया, और इसे फिर से उसको दे दिया गया टाटा को, अभी प्राइवेटाइज हुआ है। Air Service of India Airways, Bharat Airways, Deccan Airways, Himalayan Aviation, Indian National Airways, Kalinga Airlines and Air India International, and replaced them with the Indian Airlines and Air India. सबको सरकार ने ले लिया और उसको दो कंपनी बनाई, इंडियन एयरलाइंस जो डोमेस्टिक होती थी और एयर इंडिया इंटरनेशनल करके। यानी सबको नौ कंपनी को सरकार ने ले लिया और उसको मिला करके सरकार के पास दो कंपनी बनी, Air Indian Airlines and Air India International. Indian Airlines domestic में काम करती थी और एयर इंडिया इंटरनेशनल कहां पे इंटरनेशनल काम करती थी। ठीक है, आगे देखिए, इस तरीके से ये जो काफी सक्सेस हुआ और इस सक्सेस से वो होकर के सरकार ने और भी आगे नेशनलाइजेशन का प्रोग्राम जारी रखा और इसमें बहुत सारे सेक्टर्स जैसे banking, life insurance, general insurance, mining, इन सब का उन्होंने नेशनलाइज कर दिया। इसके बाद यहाँ पे नाइनटीन सिक्सटी नाइन में सरकार ने चौदह बैंकों का नेशनलाइजेशन कर दिया, चौदह बैंकों का नेशनलाइजेशन कर दिया और उस टाइम प्राइम मिनिस्टर थी श्रीमती इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी ने चौदह बैंकों को नेशनलाइज कर दिया बच्चों, ठीक है। क्यों? क्योंकि उनका कहना था कि ये नेशनलाइज रहेंगे, सरकार के अंदर रहेंगे तो बेटर तरीके से काम करेंगे और गांव-गांव में जहां पे जरूरत पड़ेगी, गांव-गांव में जहां पे जरूरत पड़ेगी वहां ये लोग जाकर के काम करेंगे। नेक्स्ट पेज पे देखा जाए क्या है बच्चों। नेक्स्ट पेज में है बच्चों कि फ्री इंडिया, यानी इंडिया को जब से इंडिपेंडेंस मिली तब से पहली बार एक फाइनेंशियल स्कैम सामने आया। देखिए वो स्कैम क्या है और उसका रिजल्ट क्या हुआ और आज भी स्कैम पकड़ा जा रहा है उसका रिजल्ट क्या हुआ है। देखिए please, free India first big financial scam आप देख सकते हैं यहाँ पे। देखिए बच्चों, इन नाइनटीन फिफ्टी सेवन उसी time Mundra scandal, independent India's first big scam scam was raised by Firoz Gandhi, Indira Gandhi's husband. He found that, उन्होंने देखा कि जो एल आई सी है, Life Insurance Corporation of India Limited, उसने one point two four crore crore invest किया है एक मतलब बंगाल की तीन चार कंपनियों में, बंगाल की तीन चार कंपनियों में उन्होंने इन्वेस्ट करा है और without mandatory consultation with investment committee, मतलब बिना इन्वेस्टमेंट कंसल्टेशन के उन्होंने वहां पे उन कंपनियों में इन्वेस्ट करा है। और ये स्कैम हुआ बहुत बड़ा, क्योंकि बिना इन्वेस्टमेंट कमेटी के कंसल्टेशन के फ्रॉड कंपनी में इन्वेस्ट कर देना बहुत बड़ी बात है। और उसके वजह से उस टाइम के finance minister T T Krishnamachari ने को रिजाइन करना पड़ा। पहला बिग स्कैम। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है बच्चों, नेक्स्ट देखा जाए, देखिए प्लीज।
अब देखिए, क्राइसिस आया पहली बार आ, इंडिया में पहली बार क्राइसिस आया आ, गांधी नेहरू के मरने के बाद। पंडित जवाहरलाल नेहरू जो कि पहले प्राइम मिनिस्टर थे, उनके मरने के बाद, उनके डेथ के बाद इंडिया में पहली बार क्राइसिस आया और उसको सॉल्व किया गया किससे? Green and the white revolution से। ठीक है ना बच्चों, देखिए आप यहां पे देख सकते हैं, the quest to quickly industrialise, मतलब हमारा बड़ा वो था कि हम जल्दी से इंडिया को प्रॉपर इंडस्ट्रियलाइज कंट्री बना दें, और इस तरीके से इसके वजह से क्या हुआ कि जो हमें हमारी रिसोर्सेज जो थी, जो कि एग्रीकल्चर सेक्टर में लगाना चाहिए था, वो सारा का सारा हमने अलोकेट कर दिया कहां पे? इंडस्ट्री सेक्टर पे। और इसके वजह से जो एग्रीकल्चर सेक्टर था वो नेग्लेक्ट हो गया, और उसका रिजल्ट क्या हुआ कि बड़े पैमाने पे फूड शॉर्टेज हो गया। अब हमारे पास खाने के लिए अनाज नहीं है, हमारे पास खाने के लिए अनाज नहीं है, और जिसकी वजह से काफी इन्फ्लेशन बढ़ा, इसकी वजह से काफी इन्फ्लेशन बढ़ा बच्चों। तो उसके वजह से काफी इन्फ्लेशन बढ़ा और इकोनॉमी की बहुत बड़ी प्रॉब्लम भी थी, क्योंकि खाने को था नहीं कुछ और प्राइसेस बढ़ते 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 जा रहे थे। और इसी बीच जवाहरलाल नेहरू की डेथ होती है, लाल बहादुर शास्त्री प्राइम मिनिस्टर बनते हैं। इसके साथ साथ चाइना से हमारा वार होता है, और ये सारी चीजें एक बहुत इंडिया को बहुत मुश्किल दौर से गुजरने के लिए मजबूर करता है। और हमारी पॉलिसी मेकर्स को ये सोचना पड़ता है कि अब सेंट्रलाइज प्लानिंग के जगह पे अब हमें कुछ दूसरा सोचना चाहिए, और उन्होंने फिर से एग्रीकल्चर पे फोकस करना शुरू किया। I repeat again, चौसठ में पंडित जवाहरलाल नेहरू की डेथ के बाद लाल बहादुर शास्त्री प्राइम मिनिस्टर बनते हैं, और उस टाइम सिचुएशन और भी बुरा हो जाता है, क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास फूड शॉर्टेज था, इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा था, चाइना से वार हो जाता है हमारा, और इस तरीके से हमारे पास आ, क्या कहते हैं, फूड शॉर्टेज और ज्यादा हो जाता है और इंडिया का वीकनेस और भी एक्सपोज हो जाता है। और ये सारी इवेंट्स जो हैं हमारी पॉलिसी मेकर को सोचने पे मजबूर कर देता है कि सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग की जगह पे अब हमें फिर से इंडस्ट्री पे, एग्रीकल्चर पे फोकस करना चाहिए, क्योंकि जब तक हमारे पास खाने को नहीं रहेगा हम लड़ेंगे क्या और इंडस्ट्री क्या चलाएंगे, है ना बच्चों। और इस तरीके से उन्होंने फोकस किया किस पे, फूड सिक्योरिटी पे। सिक्सटीज में हम हम लोग बिल्कुल मतलब एकदम अकाल पड़ने के कगार पे थे बच्चों। फूड इंपोर्ट हो रहा था, जिसके वजह से देख सकते हैं आप लोग कि हम चूंकि बहुत ज्यादा फूड इंपोर्ट करते थे तो यू एस ने हम पे दबाव डालना शुरू किया कि हमारी फॉरेन पॉलिसी उसके अकॉर्डिंगली हो, वो जैसा चाहे वैसा फॉरेन पॉलिसी हो। ये संभव था नहीं, बिल्कुल संभव नहीं था। ठीक है बच्चों, तो फिर से एक बार मैं रिपीट कर रहा हूं कि नेहरू के डेथ के बाद सिचुएशन खराब हो गई, या फिर आप कह सकते हैं कि पिछले दस सालों में जो हमने इंडस्ट्रियलाइजेशन पे फोकस किया, सारी रिसोर्सेज इंडस्ट्री पे लगा दिया, सो that कि हमारा हमारा कंट्री बहुत इंडस्ट्रियलाइज कंट्री हो जाए, उस चक्कर में हमारा एग्रीकल्चर पिछड़ गया, एग्रीकल्चर पे हमने ध्यान नहीं दिया, जिसके वजह से इंडिया में फूड शॉर्टेज हो गया और बाहर से हमें इंपोर्ट करना पड़ रहा था, जिसके वजह से इन्फ्लेशन काफी बढ़ा। इसी बीच आ, उनके डेथ के बाद लाल बहादुर शास्त्री ने आप शास्त्री बने प्राइम मिनिस्टर, और चाइना के साथ वार, ये सारी चीजें लेकर के बहुत उसमें पहुंच गई, बहुत ग्रेव सिचुएशन में हम लोग पहुंच गए। और ये सारी चीजें इंडिया को, मतलब इंडिया के पॉलिसी मेकर्स को सोचने पे मजबूर किया कि नहीं, हमें पहले एग्रीकल्चर पे फोकस करना है, पहले फूड सिक्योरिटी पे फोकस करना है, पहले अपने लोगों को खाना खिलाने पे फोकस करना है, ना कि इंडस्ट्री पे। एक और बात वहां पे आ रही थी कि हमें चूंकि बाहर से यू एस से काफी चीजें इंपोर्ट करनी पड़ती थी फूड, तो वो यू एस चाहता था कि आप हमारे तरीके से अपनी फॉरेन पॉलिसी बनाएं, जो कि ये संभव नहीं था बच्चों। चलिए नेक्स्ट पेज पे देखते हैं क्या है नेक्स्ट पड़ाव हमारा, क्या है नेक्स्ट पड़ाव हमारा हो सकता है, क्या होगा बच्चों, देखिए प्लीज।
हाँ, नेक्स्ट पड़ाव में आप देख सकते हैं एम एस स्वामीनाथन साहब, जो कि हमारे green revolution के जनक कहे जाते हैं बच्चों, green revolution के जनक। और उनके साथ नॉर्मन साहब भी थे, स्वामीनाथन साहब और नॉर्मन साहब। उन्होंने green revolution को अब प्रमोट किया। green revolution का मतलब क्या है कि सेम इनपुट में ज्यादा आउटपुट प्रोड्यूस करना या फिर कम इनपुट में ज्यादा आउटपुट प्रोड्यूस करना। और उन्होंने इंडिया पे, इंडिया के एग्रीकल्चर पे फोकस किया, ठीक है बच्चों, और आज उसको green revolution के नाम से जानते हैं, ठीक है। और इसके साथ Shastri turn his attention to K D, आज अमूल है आज के डेट, और union to expand its work steering the white revolution. जब green revolution सक्सेस हो गया, काफी एग्रीकल्चर की प्रोडक्शन बढ़ी, तो उसके साथ white revolution की भी बात कही जाने लगी, क्योंकि दूध हम पहले इंपोर्ट करते थे और हमें इंडिया में ही बनाना चाहिए था। देखते हैं आगे क्या है बच्चों, क्लियर है? नेक्स्ट, अब बात आती है बच्चों, देख सकते हैं अब ये भी एक अप्स एंड डाउन वाला ही पार्ट है। Famine war, famine war leave economy cripple in mid sixties and rupees devalued. अब जिस तरीके से मैंने पीछे बताया कि अब इंडिया को, इंडिया में एग्रीकल्चर को नेग्लेक्ट कर दिया गया था, जिसकी वजह से फूड शॉर्टेज हो गया था, अकाल पड़ने की संभावना थी, सूखा पड़ने की संभावना थी, और चाइना के साथ वार भी हो गया, ठीक है, पाकिस्तान के साथ भी वार हो गया। और इस स्थिति में ऐसी स्थिति आ गई कि मतलब आप पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी भी आने आ सकती थी, पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी भी आ सकती थी। देख सकते हैं आप लोग, Nehru and Shastri is quick succession had caused the political instability. Nehru के बाद शास्त्री बने, शास्त्री जी के बाद शास्त्री जी का आप लोग डेथ हुआ था आप लोग जानते हैं, और उसके बाद पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी आने की संभावना थी। आगे देखिए, in nineteen sixty six country was dire situation as the war had left economy severely weakened. बहुत बुरा स्थिति में था, फूड शॉर्टेज था, हम पहले ही बता सकते हैं, इन्फ्लेशन था, और इस स्थिति में फूड को इंपोर्ट करना हमारे लिए अब बहुत वो हो रहा था, क्योंकि फूड था ही नहीं हमारे पास, अनाज थे ही नहीं, तो हमें यू एस से इंपोर्ट करना पड़ता था और उसके लिए बहुत पैसों की जरूरत होती थी। तो इस बार इंदिरा गांधी ने कुछ नंबर ऑफ बहुत सारी, उस टाइम आप इंदिरा गांधी प्राइम मिनिस्टर थी आ, उनके मरने के बाद, तो अब उन्होंने पहली बार, मतलब पहली बार नहीं कह सकते हैं, बट उन्होंने पहला ही सॉल्यूशन ढूंढा कि रुपए को डी वैल्यू किया जाए। Indira Gandhi on six June sixty six devalue the Indian rupees from, ये देखिए please, four point seven six to seven point five per dollar. देखा आप लोगों ने बच्चों, फोर पॉइंट सेवन सिक्स से लेकर से घटा करके seven point five zero per dollar किया, यानी रुपये को डी वैल्यू। अब बात यहां आती है कि डी वैल्यू से क्या फर्क पड़ता है। तो आप लोग यदि इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट हैं तो आप लोग जानते हैं कि डी वैल्यू होने से डोमेस्टिक गुड्स जो है सस्ते हो जाते हैं, जिससे वर्ल्ड में हमारे गुड्स की कंपिटिटिवनेस बढ़ जाती है और उससे हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज आता है। जब फॉरेन एक्सचेंज आएगा तो उससे हम अपनी नेसेसरी आइटम परचेज कर सकते हैं, बाहर से इंपोर्ट कर सकते हैं। और उस टाइम हमारा सबसे नेसेसरी आइटम क्या था? सबसे नेसेसरी आइटम क्या था? फूड था। तो इंडियन करेंसी को डीवैल्यू किया छह जून नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में इंदिरा गांधी ने, कितने से? फोर पॉइंट सेवन सिक्स से लेकर के seven point five zero per dollar किया बच्चों। चलिए आप नेक्स्ट देखते हैं। अब अब बात आती है लिबरलाइजेशन की बच्चों। अब लिबरलाइजेशन आ गया, देख सकते हैं कि इस तरीके से आप देख सकते हैं कि थोड़ा इसको पढ़ ले जाए, फिर मैं आपको वैसे मैं समझा देता हूँ। बहुत आ, वो था कि नाइनटीन फिफ्टीज़ से लेकर के नाइन्टीज़ लेट एटीज़ तक काफी चीजें नेशनलाइज हुई, सब कुछ गवर्नमेंट में आ गया, सारी चीजें हो गई और उसके वजह से सब कुछ कंट्रोल्ड में था सरकार के। मतलब किसी प्रोड्यूसर को, किसी बिजनेसमैन को कोई भी बिजनेस करना, सरकार से बहुत सारी परमिशन लेनी पड़ती थी, उसे लाइसेंस राज कहा जाता था। यानी सरकारी संस्थाएं बहुत घाटे में चल रही थी, सर, सरकार का बिजनेस बहुत घाटे में चल रहा था। अब और जो हमें नेसेसरी आइटम इंपोर्ट करने वाली बात थी वो महंगा हो गया था। उसका क्या रीजन था आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए, नाइनटीन नाइंटी वन में सोवियत यूनियन का कोलैप्स हो गया, ठीक है बच्चों, और जो कि हमारा एक मेजर ट्रेडिंग पार्टनर हुआ करता था। उसी टाइम हमारा गल्फ वार भी हुआ था, हमारा नहीं मतलब गल्फ वार हुआ था, ठीक है, और इसकी वजह से ऑयल प्राइसेस बहुत तेजी से बढ़ गई। हमारे पास अब ऑयल इंपोर्ट के लिए पैसे नहीं थे, ऑलमोस्ट दो हफ्ते के लिए पैसे बचे थे, क्योंकि हमें बाहर से कोई भी चीज हम इंपोर्ट करते हैं तो हमें फॉरेन एक्सचेंज में पे करना होता है, तो हमारे पास अब पैसे नहीं थे, ठीक है। अब हमारी स्थिति ऐसी आ चुकी थी कि हम जो न, हमने जो वर्ल्ड बैंक से या फिर I am F से जो लोन लिया है उस पर हमें डिफॉल्ट होने के चांसेस बढ़ गए। ठीक है बच्चों, इंडिया ने one point eight billion dollar bail out के लिए मांगा था, आ, ले, और ठीक है I am F ने कहा ठीक है हम देंगे, लेकिन इन रिस्पॉन्स आपको कुछ हमारी बातें माननी पड़ेगी। देखिए सही सी बात है, जब कोई आपको पैसा देगा तो वो तो वो तो श्योर करेगा ना कि आप पैसा वापस कहां से दीजिएगा। आप ले करके हमसे लोन लेकर के पब्लिक में ऐसे ही उड़ाते चले जाएगा तो आपको तो घाटा लगना ही लगना है, हमारे पैसे वापस कहां से मिलेंगे। इसलिए हमारे कुछ सजेशन है, आप पैसा ले जाइए कोई बात नहीं, हम आपसे पैसा ले लेंगे, लेकिन आप पैसा ले जाइए तो उससे कमाई, ऐसा नहीं कि बिल्कुल फ्री में उड़ा दीजिए। लोगों को आप फ्री में देने से लोगों को आदत पड़ जाती है। तो I am F ने कुछ सजेशन दिया, देख लीजिए इसमें मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूं, देखिए please. India had asked one point eight billion bailout from the International Monetary Fund, which demanded deregulation in return. मतलब जो इकोनॉमी जो थी वो अंडर गवर्नमेंट कंट्रोल थी, सब कुछ अंडर गवर्नमेंट कंट्रोल था। तो उन्होंने कहा कि नहीं ऐसा मत करिए, अब आप लोगों को बिजनेस करने का मौका दीजिए, लोगों को मतलब प्राइवेट इंडिविजुअल को भी इंडिया के ग्रोथ प्रोसेस में शामिल करिए, तभी जाके आपकी इकोनॉमी आगे बढ़ेगी। और इस तरीके से finance minister doctor Manmohan Singh Singh initiated economic reform in nineteen ninety one, जिसको जिसमें आप कह सकते हैं ना L P G, liberalisation, privatisation and globalisation वाली बात आई थी बच्चों। और उसी समय से नाइनटीन नाइंटी वन से ही इकोनॉमी को थोड़ा सा मतलब बूस्ट मिला और आज तक काफी उसके बाद टचवुड हमारे पॉलिसी मेकर्स काफी अच्छे हैं और अच्छा काम कर रहे हैं बच्चों।
उसमें they also reduce tariff deregulate तो कर ही दिया, लाइसेंस राज को हटा दिया, मतलब इंपोर्ट टैरिफ कम किया बच्चों, interest rate and the ended public monopoly, बहुत सारी चीजों में पब्लिक गवर्नमेंट की मोनोपोली होती थी उस सबको खत्म कर दिया। और यदि आपको बिजनेस करना है तो ऑटोमेटिक अप्रूवल मिलता था। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में बहुत सारी चीजों में हंड्रेड परसेंट तक फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कर दिया गया। ठीक है, आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट पड़ाव हमारा क्या है। देखिए नेक्स्ट हमारा दो हज़ार आठ में भी हमारे पास प्रॉब्लम आई थी, दो हज़ार आठ में प्रॉब्लम आई थी, इसको देख सकते हैं। दो हज़ार आठ में हमारे पास in two thousand eight when it become clear that India would not merge emerge from the cascading impact of the Lehman Brothers Lehman Brothers collapse and the government announced three stimulus package. दो हज़ार आठ में आप जानते हैं कि लेमन ब्रदर इंडिया के वो यू एस की एक बहुत बड़ा मतलब मर्चेंट बैंक था, आप वो कह सकते हैं इन्वेस्टमेंट बैंक था, वो वो बर्बाद हो गया। और चूंकि आज के डेट में तो हर आ, कहते हैं कि हर देश एक दूसरे से कनेक्टेड है, एक देश में कुछ हो रहा है तो दूसरे देश में उसका इम्पैक्ट पड़ेगा। इसको वो करने के लिए, इससे फाइट करने के लिए सरकार ने आ, बहुत बड़ा स्टिमुलस पैकेज दिया। उसमें आप देख सकते हैं package in the pace in the space of three month, आप इसको देख सकते हैं स्पेस ऑफ थ्री मंथ, और दिसंबर दो हज़ार आठ, फरवरी दो हज़ार नौ में इन्होंने इतना रुपया दिया। देखो देखते तो one eight six thousand crore और three point five percent of G D P, यानी बहुत बड़ा स्टिमुलस पैकेज था इकोनॉमी के लिए। अदरवाइज इकोनॉमी उस टाइम भी क्राइसिस में चली जाती। उस टाइम इंडिया का फिस्कल डेफिसिट छह परसेंट तक हो गया था, जो कि बहुत बड़ा है। फिस्कल डेफिसिट पता है आप लोगों को, मतलब घाटा, राजकोषीय घाटा जिसको कहते हैं। जब आ, आपका एक्सपेंडिचर ज्यादा हो रेवेन्यू से, इन दो हज़ार आठ और being just two point seven percent in the previous year. इसके पहले वाले साल में ये टू पॉइंट सेवन परसेंट था, जबकि इतना हो गया। और इस तरीके से दो हज़ार आठ एंड अप्रैल दो हज़ार नौ R B I eased monetary condition, और इस तरीके से आ, मतलब फाइनेंशियल पैकेज का ही ये रूप था कि अब इन्होंने मॉनेटरी मतलब मॉनेटरी कंडीशन को भी ईज किया। आप चाहें ईजिली लोन ले सकते हैं बच्चों। और आ, ये दो नौ हजार नौ दस में भी ये आ, चलता रहा। हालांकि फिस्कल डेफिसिट कुछ खास कम नहीं हुआ, सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट से सिक्स पॉइंट फोर परसेंट तक पहुंच गया। कम तो कुछ हुआ नहीं, थोड़ा बढ़ गया। और इस तरीके से इकोनॉमी काफी रीबाउंड होकर के निकली। ये सरकार के सूझबूझ का ही नतीजा था कि उन्होंने स्टिमुलस पैकेज दिया और इकोनॉमी फिर से हमारी अच्छी पोजीशन पे आ गई। आगे बात करते हैं बच्चों हम, आगे क्या है इसमें। अब इसके बाद दो हज़ार सत्रह में हमने gst, दो हज़ार सोलह में हमने demonetisation किया था और दो हज़ार सत्रह में हमारा gst लागू हुआ था। तो बच्चों आज के इस लेक्चर में इतना ही। यदि अच्छा लगा हो तो इसको लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा।